हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर VATSLA SHARMA फिर एक बार अपनी विधि की पाठशाला में आप सभी का स्वागत करती हूँ। देखिए, आज मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है GRUNDNORM यानी कि मूल मानक। जी हाँ, Law Students के लिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अक्सर ही इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए, जब हम बात करते हैं जूरिस्प्रूडेंस की, तो जब जूरिस्प्रूडेंस की बात आती है यानी कि जब विधि शास्त्र की बात आती है, तो वहाँ पर एक ये जो वर्ड है GRUNDNORM, जैसे कि मैंने भी बताया कि अक्सर पूछा जाता है, तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि ये मूल मानक है क्या। तो देखिए, मूल मानक को जानने के लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि ये शब्द किसने दिया। तो देखिए, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं HANS KELSON की, और HANS KELSON एनालिटिकल स्कूल के सपोर्टर थे। HANS KELSON का बर्थ 1881 में ऑस्ट्रिया में हुआ था और ये वियना यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, तो इसीलिए इनको और इनके जो पूरे सपोर्टर्स के पूरे ग्रुप को वियना स्कूल के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि HANS KELSON एनालिटिकल स्कूल के सपोर्टर रहे हैं, तो उन्होंने जो अपना सिद्धांत दिया था विधि का, उनके सिद्धांत का नाम है प्योर थ्योरी ऑफ लॉ, विधि का विशुद्ध सिद्धांत। प्योर उन्होंने क्यों कहा है? प्योर से देखिए मतलब ये है कि वो कहते हैं कि विधि के अंतर्गत हमें किसी अन्य विषय को नहीं मिलाना चाहिए, यानी कि चाहे हम पॉलिटिकल साइंस हो, चाहे सोशियोलॉजी हो, चाहे साइकोलॉजी हो, विधि को अन्य विषयों के प्रभावों से बिल्कुल फ्री रखना चाहिए, बिल्कुल मुक्त रखना चाहिए। सब सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन यदि हम लॉ की बात करें तो लॉ में हमें किसी को इंक्लूड नहीं करना चाहिए। तो वो कहीं ना कहीं प्योर थ्योरी ऑफ लॉ की बात करते हैं। अब जो उनका जो प्योर थ्योरी ऑफ लॉ है, यानी कि विधि के बारे में, देखिए उन्होंने कहा है कि विधि राज्य की देन है, राज्य के द्वारा बनाई गई है, लेकिन वो राज्य को बहुत इंपॉर्टेंस नहीं देते, बल्कि राज्य और विधि को एक समान ही मानते हैं। देखिए, जब हम केल्सन की बात करते हैं, अब फिर वही बात आ गई कि मूल मानक क्या है। केल्सन के अनुसार जो पूरा जो लीगल सिस्टम है, that is based upon the normative science, यानी कि जो विधिक व्यवस्था है वो मानकों की श्रृंखला है या मानकों का विज्ञान है। ठीक है, यहाँ पर हम देखिए नेचुरल साइंस की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हो रही है बात नॉर्मेटिव साइंस की। केल्सन का कहना यह है कि जो विधिक व्यवस्था होती है वो नॉर्म्स की एक सीरीज होती है, मानकों की श्रृंखला होती है। उन्होंने इसके जो तुलना की है वो उन्होंने एक पिरामिड से की है। वो कहते हैं कि जैसे देखिए पिरामिड होता है, ठीक उसी तरीके से पूरा एक लीगल सिस्टम की बात आ रही है जो पूरा एक मानकों की श्रृंखला है। इसमें बहुत सारे मानक होते हैं, जिन्हें कि हम मानक यानी कि जिन्हें हम नॉर्म्स कह रहे हैं, और एक जो नॉर्म्स है वो अपने ऊपर वाले नॉर्म से वैलिडिटी पाता है, उसके ऊपर वाला नॉर्म्स उससे ऊपर वाले नॉर्म से वैलिडिटी पाता है, और जो सबसे ऊपर जो नॉर्म है उसी को देखिए मूल मानक कहा जाता है। जो सबसे ऊपर का जो नॉर्म्स है जिसको कि मूल मानक कहा गया, इसका मतलब क्या हो गया कि वो अपने नीचे वाले सभी मानकों को, सभी नॉर्म्स को वैलिडिटी प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि मूल मानक क्या है कि केल्सन की जो थ्योरी है वो पूरी तरीके से मानकों की श्रृंखला पर बेस है। उन्होंने एक तरीके से मानकों का साइंस यानी कि नॉर्मेटिव साइंस के बारे में बात की है कि किस सिचुएशन में क्या होना चाहिए। जैसे कि यदि किसी ने चोरी की है तो उसको आईपीसी के प्रोविजन के अकॉर्डिंग उसको पनिशमेंट मिलना चाहिए, उसके ऊपर केस चलना चाहिए, फिर उसको सजा मिलनी चाहिए। और ये सारी बातें कहाँ पर बताई गई हैं? जैसे मैंने कहा कि आईपीसी में बताई गई हैं, तो आईपीसी क्या है? एक बेयर एक्ट है जिसको किसने बनाया है? लेजिस्लेशन ने बनाया है। तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि पूरा एक सारी चीजें, यदि देखिए लॉ की बात आ रही है तो सारी चीजें सिस्टमैटिक तरीके से जुड़ी हैं, एक सीरीज जुड़ी हैं। हम उनमें से यदि एक भी चीज को ब्रेक कर दें, इट मीन्स यहाँ पर यदि मैं इस लाइन को हटा दूं तो क्या होगा, ये पूरा जो ये जो नॉर्मेटिव जो स्ट्रक्चर है वो पूरा का पूरा बिखर जाएगा। तो देखिए केल्सन का कहना यह है कि पूरा नॉर्म्स का एक पिरामिड है जिसमें सबसे हायर पोस्ट पर जो नॉर्म है उसको हमारा GRUNDNORM कहा जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए एक बात और आती है कि केल्सन से पूछा गया कि ठीक है, जो सारे जो नीचे वाले नॉर्म्स हैं वो तो GRUNDNORM से वैलिडिटी ले रहे हैं, पर GRUNDNORM कहाँ से वैलिडिटी ले रहा है, यानी कि मूल मानक को कहाँ से वैधता मिल रही है। इस बात का केल्सन के पास कोई आंसर नहीं है और इसीलिए केल्सन के मूल मानक की आलोचना भी की गई। पर केल्सन का कहना यह था कि हर लीगल सिस्टम में एक इनिशियल हाइपोथेसिस के रूप में, हाइपोथेसिस के रूप में यानी कि प्रारंभिक परिकल्पना के रूप में मूल मानक होता ही होता है। ये हर देश में अलग-अलग तरीके से होता है और हमको मानना ही पड़ेगा कि हर लीगल सिस्टम में कहीं ना कहीं GRUNDNORM है। और जो ये जो लॉ थ्योरी की जो हम बात कर रहे हैं, इसका मेन पर्पस ये बताना नहीं है कि GRUNDNORM को वैलिडिटी कहाँ से मिल रही है। इसका पर्पस केवल इतना है कि GRUNDNORM और बाकी जो नॉर्म्स हैं वो कैसे आपस में रिलेटेड हैं और कैसे एक सीरीज बना रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि मूल मानक क्या है। हाँ, और यदि आपको बहुत ज्यादा केल्सन के बारे में जानना है तो मैंने अपना पहले जो विधि का विशुद्ध सिद्धांत यानी कि प्योर थ्योरी ऑफ लॉ जो केल्सन ने दी है वो मैंने पूरा डिटेल अपना एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं। लेकिन जैसे कि एग्जाम में यदि शॉर्ट नोट में आपसे पूछा जाए या सिंपली आपको इतना पता होना चाहिए कि मूल मानक या GRUNDNORM किसने बताया है, तो वो आज आपको क्लियर हो गया होगा। And, uh, thank you so much for watching the video. फिर आगे कोई नया टॉपिक लेके फिर मिलेंगे।